प्रणेशी सरकार के जल संसाधन मंति तुलसी राम सिलावट के चार समर्थकों के खलाफ इंदौर की लसूरिया पुलिस ने मुकदमा दर्स कर लिया है यह मुकदमा उस वक्त दर्स किया गया जब महिला संगठन पुलिस थाने पर धरना देने के लिए जा पहुंची इसके पहले पीडित यूफ्ती ने डियाईजी हरनायचारी से भी शिकायत दर्स कराई थी दरसल मंति सिलावट से साफ जने कारेक्रम में सवाल पूछने पर यूफ्ती उपासना शर्मा को सिलावट के समर्थकों के दवारा सोचल मीडिया पर निशाने पर लेते हुए उसके खिलाफ अनरगल टिपड़िया की गई थी अपने खिलाफ हुए भद्डी टिपड़ियों की शिकायत के लिए पीडित यूफ्ती को लसूडिया और महिला थाने के चक्कर काटने पड़े थे तब भी FIR दर्स ना होने पर उपासना नीश की शिकायत डियाईजी हरनायचारी मिश्र को की थी लेकिन इसके बाद भी प्रक्रण दर्स नहीं होने पर मंगलवार शाम रीगल चौराहे पर महिला संगठनों द्वारा कैंडल मार्श निकाला गया था बुदवार दोपर उपासना शर्मा के साथ महिला संगठनों से चुड़ी महिलाएं बड़ी संग्या में लचुरिया थाने पर धना देने पहुची इसके बाद पुलिस सक्रिय हुई और मंदि सिलावर के समर्थक वसंद पांचाल उमेश प्रजापती मनोश शर्मा और प्रडव कुमार के खिलाफ धारा 509 के तहट मुकदमा दर्ष किया गया है पुलिस के द्वारा मुकदमा दर्ष करने में भी मंदि समर्थकों का साथ देते हुए ऐसी धारा में मुकदमा दर्ष किया गया है जो की जमानती है गौर तलब है कि पिछले दुनों पूरुमंदी जीतु पटवाई ने केंद सरकार पर हमला करते हुए उन्होंने सरकार की नोडवंदी जीस्टी जीसी योजनाओ को परोक्षित तोर पर बेटी की चाहत में बेटी पैदा होने से जोड़ दिया था जिसके बाद मुख्यमंदी शिवराज सिहीं चोहान सहिल भाजवा कारिकरताओं ने महिलाओं का अपमान बताते हुए जम कर विरोध प्रदर्शन किया था लेकिन तुलसी राम सिलावर्ट के समर्था को द्वारा यूफ्ती पर आपती जनक्ति पड़ी की जा रही है लेकिन महिलाओं के सम्मान की दुहाई देने वाली भाजपन नेताओं ने मौन धारन कर लिया है कमर मध्यप्रदेश के लिए इंदोर से निकलेश सूरलंकी की रिपोर्ट